हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टूपाइचैनल आज हम बनाने वाले हैं साबुदाना किच्डी इसके लिए सबसे पहले हम इंग्रीडेंट्स नोट कर लेंगे एक कटोरी 100 ग्राम तक साबुदाना उसे दो घंटा पहले पांच मिनट तक पानी में अची तरह से भीगा लेंगे फिर पूरा पानी निकालके दो घंटा भीगने रखेंगे या फिर ओवर नाइट ग्रीन चिली पेस्ट आलू बारिक कटा हुआ स्लाइस्ट किया है मैंने उसको और पीनट्स सेंग दाने उसे रोस्ट करके तवे पे मोटा मोटा कूट लिया है अब हम एक पैन में तेल गर्म कर लेंगे थोड़ा ही तेल लेना है जादे तेल नहीं लेना है हम इसमें बारी कटे हुए हमारे आलू डाल के अच्छी तरह से पका लेंगे फ्राइए कर लेंगे अच्छे से पकने रेंगे हिला के अच्छे पका लेंगे देखिया आलू पकने शुरू हो गए धीरे धीरे जब अच्छी तरह से पक जाए तो उसे साइड में निकाल लेंगे अब हम उसी पैन में या फिर दूसरे पैन में थोड़ा और तेल लेंगे उसमें घ्रीन चीली पेस्ट एड़ करेंगे अच्छी तरह से मिक्स कर लेजिए अब हमस में टेस्ट के हिसाब से आप अपने टेस्ट के हिसाब से इसमें नमक डाल देंगे थोड़ा सा और नमक अब लास्ट में हमस में हमारे जो फ्राई किये वे आलू थे अब अपने पसंद के हिसाब से रख सकते हैं अब हमसे पाच मिनट पे फास्ट फ्लेम तक फास्ट फ्लेम पे पकाएंगे ओपर नीचे करके साइड से अच्छी दरा से पका लेकर अब पाच मिनट हो जाएं तो से स्लो फ्लेम पर ढाग के दो से तीन मिनट के लिए पका लेकर अब खूल के चेक कर लीजिए अच्छी से मिक्स कर लीजिए देख चेक कर लीजिए सब तरफ से पक गए है या नहीं यह प्रेडी है अब हम इसे सर्फ कर सकते हैं करेंडर लीजिए और लेमन के साथ और इंजोई कीजिए अगर आपको मेरे रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए कर दो और सब्सक्राइब जरूर कीजिए भूर कीजिए आपको मेरे और लेगी नहीं